Hi friend, welcome to my channel SK Sonu tech world. कैसे हैं फ्रेंड? उम्मीद है काफ़ी अच्छे होंगे। फ्रेंड, आप सभी को बता दूं कि जेपी यूनिवर्सिटी छपरा स्नातक पार्ट वन क्या फेल और प्रमोटेड का भी परीक्षा फॉर्म भरा जा रहा है सेशन 2021-24 के साथ, क्योंकि आप सभी को मालूम होना चाहिए कि मैं कल ही बताया था कि जो भी स्टूडेंट स्नातक पार्ट वन का परीक्षा फॉर्म नहीं भरे हैं सेशन 2021-24, उनके लिए लेट फाइन के साथ जेपी यूनिवर्सिटी ने एक नोटिफिकेशन निकाला है, जिसमें आपको बताया गया है कि 27 मार्च तक आप अपना परीक्षा फॉर्म को भर सकते हैं, जिसमें आपको दो सौ रुपये लेट फी देना होगा। लेकिन बहुत सारे छात्रों का यहाँ comment आया कि क्या फेल और प्रमोटेड इसमें भर सकते हैं। चलिए इस वीडियो के माध्यम से हम आपका सारा का सारा प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। वीडियो को पूरा देखेंगे तो आपका सारा का सारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। इस वीडियो के माध्यम से आपको सही से सही जानकारी दी जाती है। इस चैनल के माध्यम से जो भी जानकारी दी जाती है आपको सही और सटीक जानकारी दी जाती है। चलिए फ्रेंड, आते हैं अपने पॉइंट वाली बात पर। उससे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबा दें। देखिए फ्रेंड, सबसे पहले मैं गूगल को ओपन कर लिया हूं। यहां पर आपको सर्च बॉक्स दिख रहा है। यहां पर मैं चलूंगा जेपी यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल वेबसाइट पर। चलिए मैं जेपी यूनिवर्सिटी का जो ऑफिशियल वेबसाइट है J P V admission dot O R G, J P V admission dot O R G, इस पर हम लोग देखिए आ चुके हैं, जो कि ऑफिशियल वेबसाइट है। ऊपर की ओर स्क्रॉल जब हम लोग करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन दिख जाएगा, तथा और ऊपर की ओर हम लोग स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ न्यू अपडेट आपको दिख जाएगा। यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं न्यू अपडेट। यहाँ पर आप सभी को बताया गया है click here to apply UG session दो हज़ार इक्कीस चौबीस फर्स्ट ईयर एग्जामिनेशन दो हज़ार बाईस फॉर्म नॉन कॉलेजिएट ओनली। अब यहाँ पर समझते हैं कि नॉन कॉलेजिएट का मतलब क्या होता है। देखिए फ्रेंड, जो अपना सेशन रेगुलर चल रहा है उसको कॉलेजिएट बोलते हैं, लेकिन जो कोई छात्र अपने सेशन में फेल या प्रमोटेड हो गए, वो अगर परीक्षा फॉर्म को भरते हैं तो उनको नॉन कॉलेजिएट बोलते हैं। तो यहाँ पर आप सभी देख पा रहे हैं कि यहाँ पर आपका लिंक को एक्टिव कर दिया गया है, लेकिन अभी यूनिवर्सिटी के तरफ से ऐसा कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं आया है कि नॉन कॉलेजिएट वाले का परीक्षा फॉर्म भरा जा रहा है, यानी कि जो भी फेल प्रमोटेड है उनका परीक्षा फॉर्म भरा जा रहा है। अभी तक ऐसा यूनिवर्सिटी के तरफ से इंफॉर्मेशन नहीं आई है। आप सभी कोशिश करें कि आप सभी अपने कॉलेज में जा कर के कल या परसों जा कर के मालूम कर ले कि आपका परीक्षा फॉर्म कब से भरा जाएगा, क्योंकि यहाँ पर तो लिंक एक्टिव कर दिया गया है, लेकिन यूनिवर्सिटी की तरफ से मुझे अभी तक कोई जानकारी नहीं मिली है। मैं बहुत जगह मालूम करने की कोशिश किया लेकिन क्लियर मालूम नहीं चल पाया। आप सभी जा कर के अपने कॉलेज में मालूम जरूर कर लें।
देखिए फ्रेंड, हो सकता है कि चार पाँच दिन बाद ही आपका परीक्षा फॉर्म भरा जाए, यहाँ पर लिंक एक्टिव कर दिया गया है। लेकिन आप सभी को यहाँ पर एक और बात मालूम होना चाहिए कि स्नातक पार्ट वन सेशन बीस तेईस के बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका अभी मार्कशीट शो नहीं कर रहा है। तो उम्मीद है कि उन लोगों का जब कॉलेज में मार्कशीट आ जाएगा उसके बाद ही परीक्षा फॉर्म को भरा जाएगा, यानी कि जो लोग उसमें फेल प्रमोटेड होंगे उनका परीक्षा फॉर्म भरा जाएगा। लेकिन यहाँ पर लिंक को पहले ही एक्टिव कर लिया गया है, इसलिए आप सभी जा करके अपने कॉलेज में पूर्ण रूप से मालूम कर लें, अच्छे तरीके से मालूम कर लें। चलिए फिर मुझे उम्मीद है कि आप सभी को यह जानकारी समझ में आई होगी, जैसा कि जेपी यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर अपडेट किया गया था। तो मैं सोचा कि चलिए आप सभी को बता।